हाल ही में Aamir Khan साहब ने अपना उनसठवां जन्मदिन मनाया ऑन 14 मार्च। उस दौरान ये कुछ मीडिया वालों से भी मिले। तब कुछ ऐसी खबर आई कि शायद Aamir Khan ने ये कहा है कि आने वाले पल में वो सिर्फ वैसी ही फिल्म, वैसे ही कैरेक्टर्स प्ले करेंगे जो उनकी उम्र के हैं। So which I think is a very good thing. It reflect that कि कैसे Aamir is ageing with grace. अब आप 60 या 65 साल की उम्र के कैरेक्टर्स प्ले करिए, दैट्स फाइन, बट क्या ये जरूरी है कि you have to play a character जो 80 प्लस है? यहाँ पे किस चीज की बात हो रही है उससे पहले जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and don't forget to press the bell icon. दोस्तों, आज हमने आईपीएल के मैच के दौरान एक ऐड देखा जिसे देख के हम बिल्कुल दंग रह गए। पहले तो समझ ही नहीं आया कि ये ऐड क्या है और इसके अंदर कौन एक्टर्स है, लेकिन जब ध्यान से देखा then we saw an Aamir Khan जो बिल्कुल एक दा, एक दादा का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, पूरी सफेद दाढ़ी, सफेद बाल। और ये ऐड दरअसल एक soft drink कंपनी का है जिसे Aamir Khan प्रमोट करते हैं। और ये ऐड वैसे तो दो हफ्ते पहले आ चुका है यूट्यूब पे, जाहिर है शायद उस दौरान से ये टीवी पे आना चालू होगा, लेकिन हमने तो आज देखा है ये ऐड। और एक इंटरेस्टिंग ये है कि ये जो पूरा ऐड है दो मिनट का एक एड फिल्म की तरह है जो आपको यूट्यूब में देखने को मिलेगा। You just have to type I think Aamir Khan and charged up और आपको ये ऐड दिख जाएगा। अब खैर टीवी पे तो मैच के दौरान तो बस 20-30 सेकंड का ये ऐड आता है और उस ऐड को देख के you are very shock कि Aamir Khan कर क्या रहे हैं, why is he playing albeit an advertisement, लेकिन यहाँ वो कुछ 80-100 साल के क्यों वैसे कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। जब आप ये दो मिनट का देखेंगे एड फिल्म तब आपको पता चलेगा कि कैसे जो यहाँ पे सेटिंग है कि एक परिवार है और एक घर में कुछ पार्टी सी चल रही है, एक ये एक युवा लड़का कॉलेज स्टूडेंट वो नाराज है, बालकनी के वहाँ खड़ा है। तब उसके दादा that's played by Aamir Khan, पूरे सफेद दाढ़ी, सफेद बाल लंबे, और वो आके अपने पोते को बोलते हैं कि भाई जैसे क्या हुआ। तब पोता उनसे कहता है कि वो कॉलेज की टीम में सिलेक्ट नहीं हुए, उनका कुछ एडमिशन भी नहीं हुआ और शायद गर्लफ्रेंड का भी इशू है। और फिर यहाँ पे दद्दू उनसे कहते हैं जैसे कुछ पंजाबी स्टाइल में कि you know फिकर नॉट, और वो इनके हाथ में एक ये soft drink था थमा देते हैं जिसका नाम है चार्ज्ड। और बस फिर Aamir Khan अजीब और गरीब हटकर करके माइंड चार्ज MIND CHARGED करके बोलते रहते हैं। अब जैसे ही ये लड़का इस ड्रिंक को पीता है तो उसे कुछ अनोखे दृश्य ना ही गेट्स ही विजुअलाइजेस देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर पहले में वो देखता है कि एक Aamir Khan की शक्ल का आदमी वो जैसे कोई प्लेन उसने उसका इजाद किया है। फिर वो देखता है कि Aamir Khan की शक्ल का आदमी वो मून पे है। और यहाँ पे जो हमारे दद्दू Aamir Khan है वो उनसे कहते हैं कि ये जो पहला कैरेक्टर है वो तो मेरे दादा के दादा थे, और फिर मून मून वाला है, और उसके बाद फिर एक जैसे कोई एवरेस्ट चढ़ रहा है। एंड फिर आप देखते हैं कि कैसे आ, एक आपको एक पुराने ज़माने का कोई रसलर भी दिखेगा Aamir Khan. और so I think he plays multiple characters, लेकिन जो सबसे हमें शॉक करता है जिसके अंदर आपको एक Aamir Khan पूरे लंबे लंबे बाल, दाढ़ी और जैसे कोई प्री हिस्टोरिक केवमैन हो वो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, जहां पे वो उन्होंने फायर का इजाद किया है।
अब कॉन्सेप्ट वाइज तो लेकिन ठीक है, लेकिन just the way Aamir Khan is looking terrible you know in most of these characters. हाँ, बस uh, जो पहलवान वाला कैरेक्टर है उसके अंदर वो ठीक लग रहा है बिकॉज उसके काले बाल है और मूछ है, बट uh, ये जो बाकी के कैरेक्टर्स है स्पेशली your pre historic man, तो उसमें तो मतलब Aamir Khan मेरे ख्याल से बिल्कुल फिट नहीं बैठ रहे। और जिस तरह से एकदम I would say cringeworthy आपको यहाँ पे इस एड में भी उनकी परफॉर्मेंस दिख रही है, तो उसे देख के तो मुझे नहीं लगता ज़्यादा लोग प्रभावित होंगे। और ये चीज़ आपको सोचने पे मजबूर करती है कि Aamir Khan सुपरस्टार तो खैर अभी भी है, लेकिन उनकी पिछली दो फिल्में बहुत बड़ी डिजास्टर रही है, LAAL SINGH CHADDHA, उससे पहले Thugs of Hindustan. So why would he do take up this ad at a time जब जब उनका टाइम खराब चल रहा हो। और इंस्टेंटली uh, हमने LAAL SINGH CHADDHA देखी थी और वहां पे जो Aamir Khan he played that Sikh character over the years, I think over period of five six decades, तो उसके अंदर जो सबसे बूढ़ा वाला कैरेक्टर था, Aamir Khan तो टू बी ऑनेस्ट इतने कुछ जमे नहीं थे। और खासकर LAAL SINGH CHADDHA में जब वो थोड़े सयाने से होके बस लंबी दाढ़ी करके he just walking endlessly across the country, तो उन सीन में जितने बुरे थे Aamir Khan, जैसे वो बुरे लग रहे थे specially after that character ages. तो बस ये कहूंगा कि ये एड देखने के बाद, ये प्री हिस्टोरिक मैन देखने के बाद, I have to say that that a charged up Aamir Khan is is worse than LAAL SINGH CHADDHA.